हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आप सबका ट्रिपल फोर curlytarot की एक और Pick a card reading में। आई होप आप सभी खुश होंगे। यूनिवर्स की तरफ से बहुत सारा प्यार एंड ब्लेसिंग्स मैं आप लोगों के लिए मैनिफेस्ट करती हूँ। तो आज है वीकली Pick a cardreading, मतलब आने वाले वीक में क्या होगा लव, करियर, मनी में, मेन एनर्जीज और एडवाइजेस वो हम जानेंगे। तो हमेशा की तरह यहाँ थ्री पाइल्स हैं in shape of very yummy tasty chocolate is. तो जो भी चॉकलेट और चॉकलेट का रैपर, पैकिंग है, ऑल इन ऑल जो भी चॉकलेट सबसे ज़्यादा आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करी है, choose that one as your pile. अगर आपने अपनी पाइल को सिलेक्ट कर लिया है, हम वन के साथ रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। But before that please channel को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए and let's get to your reading. One के साथ रीडिंग स्टार्ट करेंगे। टू एंड थ्री के टाइम स्टैम्प्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। I will directly catch you at your readings. Hello pile number one, जिन्होंने भी यहाँ फर्स्ट इमेज सिलेक्ट की है, बात करते हैं कि आपके लिए कैसा रहने वाला है आने वाला वीक। सो आप बहुत ज़्यादा इंटरनली मुझे यहाँ पे पीसफुल नज़र आ रहे हो। आपका माइंड सेट जो है काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो रहा है, एक अबंडेंट अट्रैक्टिंग एनर्जी में आ रहा है, जहाँ पे कहीं ना कहीं आप अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट कर रहे हो, अच्छी अफर्मेशंस कर रहे हो, सुबह उठ के या सोने से पहले एक अच्छी इंटेंशन सेट करके सो रहे हो, अच्छी विजुअलाइजेशंस कर रहे हो, जिस वजह से बहुत ज़्यादा आपकी एनर्जी इस टाइम पे हाई वाइब्रेशन पे चल रही है, जिस कारण शायद आप बहुत अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट कर सकते हो इस हफ्ते। तो आपके लिए ये मैं एक सजेशन भी दूंगी बेस्ड ऑन योर कार्ड्स, इस हफ्ते प्लीज़ अच्छी अच्छी चीज़ें बोलें, अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट करें, अच्छी अच्छी चीज़ें विजुअलाइज करें, because your energy is basically gaining momentum. Like आपका कार्ड कह रहा है आपकी जो एनर्जी है इतनी स्ट्रॉन्ग विब्राटा है उसका, इतना अच्छा वो एक वाइब्रेशन, अ, उस पर चल रही है कि वो आपकी फर्दर, अ, एक्सपेक्टेड रियलिटी और एक्सपेक्टेशंस वाली रियलिटी क्वांटम को श-, ले सकती है, वो शिफ्ट करने में बहुत ज़्यादा सक्षम मुझे इस हफ्ते में नज़र आ रही है। बात करते हैं सबसे पहले लव लाइफ की, तो बहुत सारे लोगों को ऐसा हो सकता है कि लव लाइफ में थोड़ा सा आप इस टाइम पे ब्रेक लें, पॉज लें, एफर्ट्स थोड़ा कम करें, क्योंकि शायद सामने से आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है एंड अब आप को अपने मन मुताबिक रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो एज आई टोल्ड यू कि आप अपनी एनर्जी को रिजर्व कर रहे हैं फॉर द पॉजिटिव थिंग्स, तो अब आप उस जगह पे अपनी एनर्जी नहीं डाल रहे हो जहाँ पे अप्रिशिएटेड नहीं फील किया जा रहा है, जहाँ पे आपको सामने से एक अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। So this week you are reserving your energy और आप सामने अपने आप को, अ, झुका नहीं रहे हो, सामने ज़्यादा एफर्ट्स नहीं डाल रहे हो। जब सामने की तरफ से भी इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिख रहा, तो थोड़ा सा एक डिग्निटी एक वाला बाउंड्री मेंटेन होता हुआ लव लाइफ में आप लोगों के लिए दिख रहा है। बात करें करियर की, तो करियर में you are doing quite good guys, मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है।
मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि करियर में आप काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को रिस्पॉन्सिबली कर रहे हो, चीज़ें अंडर कंट्रोल हैं, बहुत सारे टास्क के साथ कर सकते हो। आप अपने काम को एंजॉय भी कर रहे हो, आपका काम में मन भी लग रहा है, काम ऐसे चट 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 मैनेज भी हो रहा है। सो काफ़ी एक अच्छी स्ट्रीमलाइन पॉजिटिव एनर्जी दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव, काफ़ी ज़्यादा एंथुजियास्टिक आप लोग मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। You are celebrating your work basically, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव दिख रहे हैं। और मनी की बात करें तो मनी में आप काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे जनरस दिख रहे हैं। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि कुछ पैसा वो चैरिटी में दे सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा है कि एनिमल्स को फीड करने के लिए भी पैसा दे सकते हैं। कुछ लोगों को यहाँ पे अपनी दादी नानी से भी पैसा मिल सकता है। तो एक चैरिटी वाला भाव मुझे यहाँ पे जनरॉसिटी, गिफ्ट वाला भाव बहुत दिख रहा है। तो आप किसी को गिफ्ट दे सकते हैं, आपको किसी से गिफ्ट मिल सकता है, ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। And if you are capable और आप वो सक्षम है थोड़ा बहुत पैसा कंट्रीब्यूट करने के लिए टुवर्ड्स द सोसाइटी, कोई भी कॉज हो तो वो ज़रूर करिएगा। I think it is going to multiply a lot और कम बैक टू यू। हालांकि इसके अलावा बाकी बातें करें तो आपकी एनर्जी, जैसे मैंने पहले ही बताया है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है और कोई भी पर्सन आपकी लाइफ में आ रहा है क्योंकि एनर्जी इंक्रीज़ हो रही है। एंड व्हेन एनर्जी इंक्रीजेज आप बहुत सारे लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हो। तो आपको यहाँ पे कहा जा रहा है जिसको भी अपनी तरफ आप अट्रैक्ट कर रहे हो एकदम से उन्हें अंदर मत आने देना, उनको एकदम झटकना भी नहीं, क्योंकि may be you don't know शायद कोई बहुत अच्छे पर्सन भी आपकी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो। तो get to know the people, get to know the situations around and फिर उसको अपनी लाइफ में आप एंटरटेन करें या आपने उस चीज़ को ब्लॉक करना है वो डिसाइड करना, ठीक है। तो यस, पाइल नंबर वन ये है आपकी बहुत खूबसूरत सी रीडिंग। इस रीडिंग की एनर्जी को क्लेम करना हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और मैं मैनिफेस्ट कर सकूँ कि ये सनफ्लावर जैसी एनर्जी एकदम सनशाइन वाली आपकी हफ-, इस हफ्ते बने रही तो आपने मुझे सनफ्लावर का इमोजी कमेंट सेक्शन में ज़रूर ड्रॉप करना है। Till then take care. Next pick card reading के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वो नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। I will catch you in your next pick a card. Bye bye guys. Hi pile number two, जिन्होंने भी इधर सेकंड इमेज को सिलेक्ट किया है, बात करें आने वाला वीक कैसे रहने वाला है तो इंट्यूटिवली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वीक है, इंट्यूशंस काफ़ी हाई पीक पे है, मन की सुनते हुए बहुत नज़र आ रहे हो, मन की सुनते हुए और मन की करते हुए मेडिटेशन मोड में भी बहुत ज़्यादा दिख रहे हो। बेसिकली यूनिवर्स की तरफ से काफ़ी ज़्यादा साइंस सिंक्रोनिसिटीज़ इस हफ्ते आपको मिल सकती है। स्पिरिचुअली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्टेड दिख रहे हो यूनिवर्स के साथ, अपने इष्ट देव के साथ जिनको भी आप मानते हैं। और मुझे नज़र आ रहा है कुछ ऐसे मैसेजेस थ्रू साइंस या फिर खुद की इंट्यूशन के थ्रू ही आएंगे आपको, जिसके बेस पे आप मेजरली एक्शंस लोगे इस हफ्ते में। बात करें अगर आपकी लव लाइफ की तो लव लाइफ में एक तरह का ट्रांजिशन मुझे दिख रहा है। आप किसी पर्टिकुलर एक सिचुएशन में आप स्टक थे तो उससे बाहर निकलते हुए आप मुझे यहाँ पे नज़र आ रहे हो। And for some people they can also travel with their partner, ऐसा मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। बट एक ट्रांजिशन है, एक मूवमेंट मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ये मेंटालिटी की मूवमेंट भी हो सकती है, ये एक फिजिकल वे में भी एक मेंटालिटी हो सकती है।
बहुत ही गिने चुने लोग, शायद पूरी रीडिंग में से शायद एक या दो पर्सन के लिए ये मैसेज है। शायद कुछ लोग इस हफ्ते ट्रैवल कर सकते हो और ट्रैवल करते हुए उन्हें अपना पार्टनर मिल जाए, उसके साथ कोई इंटरेक्शन भी उनका हो जाए। करियर की बात करते हैं तो करियर में मुझे यहाँ पे कुछ रिवील होता हुआ दिख रहा है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है आपके लिए और आपके लिए बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन लेके आने वाला है। तो हो सकता है फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट था, पर उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में आपको काम क्यों नहीं दिया गया वो आपको रिवील हो और उस इन्फॉर्मेशन के थ्रू आप एक बेटर प्रोजेक्ट पिक कर सको। तो कोई सर्टेन इन्फॉर्मेशन ऐसा रिवील हो रहा है आपकी तरफ जो कि इतना सॉलिड इन्फॉर्मेशन है जो आपको फर्दर आपके करियर में एक अपग्रेड देता हुआ मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। सो एक रेवलेशन विद अपग्रेडेशन मुझे यहाँ पे आपके करियर में होता नज़र आ रहा है। ये छोटे से छोटा रेवलेशन भी हो सकता है, ये बड़े से बड़ा भी हो सकता है, but be ready to discover something in your career जो आपको एक लेवल अप करे या आपको एक एडवांटेजियस पोजीशन में ज़रूर डाले। मनी की बात करें तो देखिए मनी आपका काफ़ी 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 अच्छा नज़र आ रहा है मुझे यहाँ पे, क्योंकि स्टार का कार्ड है, मतलब हीलिंग का कार्ड है, तो कोई पैसा खोया हुआ था किसी का तो वो पैसा वापस आ सकता है। बहुत सारे लोग हैं अगर उनका पैसा किसी हेल्थ की बीमारी वगैरह पे निकला था, लगा हुआ था, तो वो रिकवर होता हुआ मुझे यहाँ पे अच्छा दिख रहा है। ऑल्सो इस हफ्ते अगर आप लोगों का कोई पैसा खर्च होता है किसी तरह की बीमारी वगैरह में, तो बी अश्योर्ड कि वो बीमारी हंड्रेड परसेंट आपकी लाइफ से निकल जाएगी, उसकी बहुत जल्दी रिकवरी और हीलिंग हो जाएगी, तो टेंशन मत लेना। ये भी मुझे एक एडेड मैसेज आप लोगों के लिए नज़र आ रहा है। तो money wise things are looking quite good for you. बहुत सारे लोग यहाँ पे कैंडल लाइट डिनर भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये कुछ एक स्पेसिफिक मैसेज मुझे यहाँ पे दिख रहा है जिसमें आप लोगों का पैसा लग सकता है। Now coming to your messages over here, तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है बहुत सोच समझ के इस हफ्ते आपको देखना है कि आप रिलेशंस में कितना एफर्ट्स डाल रहे हैं या सामने वाले से कितना एफर्ट्स ले रहे हैं, क्योंकि this time this week karma is watching you. तो अगर आप किसी के साथ हेल्प हेल्पफुल एनर्जी में रहेंगे तो हेल्प आपको रिटर्न होगी, किसी की आप एडवांटेज लोगे तो वो एडवांटेज कहीं ना कहीं आपको बैकफायर कर सकता है। So don't be selfish, be loving cell और बी गिविंग। गिविंग का मतलब ये नहीं है कि खुद को दबाना है, no, that is not what I am saying, but be generous with your help, with your intentions. बाकी आपको यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि जैसे आप इंसान हैं, आपके जैसे इंस्टिंक्ट्स इस हफ्ते आपको बोलेंगे, आपको उस हिसाब से चीज़ें करने की ज़रूरत है, और अगर आप उसको उस हिसाब से करते रहेंगे तो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और बढ़िया चलेंगी आपके लिए। So yes, pile number two, ये है आपकी रीडिंग। इस रीडिंग के एनर्जी को क्लेम करना हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, और मैं मैनिफेस्ट कर सकूँ ये खूबसूरत सा हफ्ता आपके लिए तो आपने स्टार का इमोजी कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करना है। Till then take care and next pick a card reading के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, वो नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिएगा। I will catch you in next pick a card. Bye bye.
हाय पाइल नंबर थ्री, जिन्होंने भी यहाँ पे लास्ट इमेज को चूज़ किया है, बात करते हैं कि आपके लिए आने वाला वीक कैसा रहने वाला है। तो पहली बात, बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पे डिटॉक्स एनर्जी नज़र आ रही है। कोई ओल्ड पैटर्न्स, कोई ओल्ड थॉट्स वगैरह आप लेके बैठे हुए थे जो कहीं ना कहीं आपको टेंशन दे रहा था, या ब्लोटिंग चल रही थी, कोई हेल्थ इशू था, कुछ भी था, तो बहुत ज़्यादा हीलिंग इस हफ्ते आपकी होते हुए नज़र आ रही है। डिटॉक्स होते हुए आप नज़र आ रहे हो, इमोशनली भी हो सकता है, फिजिकल एस्पेक्ट में भी हो सकता है। आपकी बात करें लव लाइफ की, तो लव लाइफ में मुझे यहाँ पे एक stability in a very slow manner, but definitely a stability is coming your way. तो कोई पर्सन आपकी तरफ एक ऑफर बढ़ाते हुए धीरे धीरे नज़र आ सकते हैं। For the single people, for the committed people, सामने वाले की तरफ से इम्प्रूवमेंट के पहले कदम दिख रहे हैं। और अगर आप सिंगल हैं तो आपकी लव लाइफ में एक स्टेबिलिटी मुझे यहाँ पे धीरे धीरे नज़र होती हुई, इस्टेब्लिश होती हुई दिख रही है। जहाँ तक करियर की बात करें तो ये करियर के लिए बहुत ही प्यारा कार्ड आया है, ace of coins, that means ace of pentacles, which means कोई न्यू अपॉर्चुनिटी आने वाली है। इसका मतलब ये है कि करियर में कोई नया प्रोजेक्ट आप स्टार्ट कर सकते हो, कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है जो कल को आपके करियर में बहुत ज़्यादा आपको ग्रोथ में हेल्प करे। आपको एक स्किल फर्दर ग्रो कर सकते हो जो आपके रेज्यूमे पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखे in the coming future time. तो करियर में एक नई शुरुआत ज़रूर ज़रूर, कोई एक नई रिस्पॉन्सिबिलिटी, कोई नई अपॉर्चुनिटी, कोई नया सिचुएशन आपको इस हफ्ते ज़रूर होता हुआ दिखेगा, जो इस हफ्ते में ही या फिर आने वाले टाइम में अपना रंग ज़रूर दिखाएगा, और वो रंग होगा through some kind of a money flow. Okay, बात करें अगर आपकी मनी की भी, तो मनी ऑल इन ऑल आपका काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे अच्छा नज़र आ रहा है। बहुत सारे लोग यहाँ पे हैं, they can spend the money to make their miss lady happy if you are male. Okay, अगर आप किसी लेडी को अपनी पार्टनर को इम्प्रेस करना चाहते हैं वो, और अगर ये लड़कियां ये रीडिंग देख रही हैं तो मुझे नज़र आ रहा है कि इस हफ्ते आप अपनी केयर पे बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर सकते हैं। आप अपनी मदर पे भी बहुत ज़्यादा पैसा, बहुत ज़्यादा नहीं मतलब कुछ पैसा खर्च कर सकते हैं। लक्ष्मी रूप पे पैसा खर्च होता हुआ यहाँ पे बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। बट ऑल इन ऑल पैसे में एक हारमोनी दिख रही है, चीज़ें बैलेंस में नज़र आ रही हैं। पूरे हफ्ते की एनर्जी की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा खुश एनर्जी है, ब्लेस्ड एनर्जी यहाँ पे दिख रही है, किसी तरह का कोई तकलीफ नहीं है आपको। इनफैक्ट ये भी कहा जा रहा है कोई पर्टिकुलर सिचुएशन आपकी चिंता आपको खाई जा रही थी, आप किसी प्रॉब्लम में थे, तो एक तरह से एश्योरेंस आ रहा है यूनिवर्स की तरफ से, डोंट वरी, कुछ भी नेगेटिव नहीं होने वाला है। आपकी ओवर थिंकिंग बस आपको टेंशन दे रही है और कुछ नहीं, सो ये ओवर थिंकिंग को बंद कर दीजिए। साथ ही साथ में as I already told you कि लव लाइफ में धीरे धीरे एक स्लो लेवल पे स्टेबिलिटी हो रही है, तो अपनी लव लाइफ को लेकर पॉजिटिव रहिए। अपने सोलमेट्स को आप कॉल करिए, तो सोलमेट ज़रूरी नहीं कि रोमांटिक हो, आपका फ्रेंड, आपका कोई पेट, आपका कोई रिलेटिव भी आपका एक सोलमेट हो सकता है। तो आस्क यूनिवर्स की आपको कोई सपोर्ट इस हफ्ते लगातार देता रहे और आपको वो सपोर्ट मिलता रहेगा, क्योंकि वो सपोर्ट आपको हेल्प करेगा फर्दर अपनी जर्नी में आगे बढ़ने के लिए। तो इस हफ्ते यूनिवर्स इज़ सेइंग कि मैं खुले कानों से तुम्हें सुन रहा हूँ, कोई भी हेल्प चाहिए हो तो मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। तो यस, पाइल नंबर वन ये है आपकी बहुत ही प्यारी, सॉरी पाइल नंबर थ्री ये है आपकी बहुत प्यारी सी रीडिंग। इस रीडिंग की एनर्जी को क्लेम करना हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और मैं मैनिफेस्ट कर सकूं कि ये हफ्ता आपका एकदम शानदार जाए तो आपने नीचे मुझे येलो कलर का हार्ट इमोजी कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करना है। Till then take care and next pick card reading के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, वो नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिएगा। I will catch you in our next pick a card. Bye bye.